दोस्तो एक बार लो, बिमारियां, भुड़ापा, किसी भी परकार की कमजोरी आपसे कोसो दूर रहेंगी और दोस्तो आपकी आखे और दिमाख भी तेज होगा और कमरदर, धकान या मोटापा, खुन की कमी आपको 100 सालों तक नहीं होगी नमस्कार दोस्तो, हमारे चैनल कराका हारदिक स्वागत हैं, आज जो हम आपके लिए वीडियो लेकर आए हैं, वो बहुत ही खास हैं, क्योंकि दोस्तो आज की जो वीडियो हैं, उसमें जो ओश्दी बताई गई हैं, अगर आप इसका सेवन करते हैं, तो आपके अनेक बिमार आयां दूर रहेंगी, आपकी आँखों की रोश्णी इससे बढ़ जाएगी, अगर आपके आँखें कमजोर हैं, आँखों से नहीं दिखाई देता, दूर की नजर कमजोर है या पास की नजर कमजोर है, उसमें आपको ये बहुत ही फाइदा करेगी, शरीर में आपके आश्यम की कमी दूर हो जाएगी, दोस्तों अगर आपको मोटापा है, तब भी आपका मोटापा इससे दूर होगा, पेट के रोग दूर हो जाएगे इससे, और दोस्तों आपकी बोडी भी स्ट्रोंग बन जाएगी, और बोडी अगर स्ट्रोंग होगी, तो आपकी अनेक क्योंकि इससे आपकी immunity power भी boost होगी अंदर से भी आप strong रहेंगे और बाहर से भी आप strong रहेंगे अगर आप इस ओशदी का सेवन करते हैं तो चलिए आपको बताते हैं उस ओशदी में क्या-क्या सामगरी आपने डालनी है कैसे बनाना है और कैसे आपने इस ओशदी का सेवन कर दोस्तों आपने इस ओशदी को बनाने के लिए दो चम्मच अलसी लेने हैं दोस्तों अलसी बहुत ही फायदे मन होती है अलसी में omega 3 fatty acid होता है दोस्तों अलसी खाने से कई सारे फायदे मिलते हैं जैसे कि blood sugar level control में रहता है अगर इसका सेवन करते हैं कोलेस्टोल का level भी कम र इससे पच जाएगा और इससे अनेक बिमारियां आपकी ठीक रहेगी दिल में कून का बहाव है जो अच्छे से होगा अगर आप अलसी का सेवन करते हैं दोस्तों अलसी बहुत ही फायदे मन है यह चोटे-चोटे दिखने वाले बीच बहुत ही उपयोगी होते हैं अगर भदपूर मातरा में पाय जाता है जो की द्रग प्रवा को बहतर करके कून के जमने या थक्का बनने से रोता है और हार्ट के लिए भी यह बहुत ही फायदे मन है कॉलेस्टोर लेवल इससे ठीक रहता है तो आपने अलसी का लेना है दो चमच दोस्तों डिस्क्रिप्शन मे भी हम लिख देंगे कि कितनी कितनी सामगरी लेनी है और उसकी हम लिंक भी दे देंगे आपको अगर आपको अपने आसपास नहीं मिल रही तो दोस्तों आपको चाहिए इसमें एक चमच चिरोंजी चिरोंजी दोस्तों बहुत ही फायदे मन है चिरोंजी की तासीर ठंडी हो दिश में भी डाल कर खा सकते हैं, लेकिन हम इसका प्रियोग यहाँ पर ओशदी बनाने के लिए कर रहे हैं, दोसों इससे शारेरी कमजोरी भी दूर हो जाती है, खास्तोर पर इसका प्रियोग मीठी चीजे बनाने में किया जाता है, इसमें पोशक तत्व भरपूर मातरा में पाये जाते हैं, जो कि स्वास्ते के लिए बहुत ही फायदे मन्द है, दोसों चीरोंजी में प्रोटीन की मातरा काफी पाये जाती है, इसलिए ये हमारे शुरीर के लिए बहुत ही फायदे मन्द है, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि चीरोंजी को चारोली, पयार ये प् दूसरी है जो हमें व्रिक्ष पृणों की घुठी से मिलती है जो फृणों की घुठी फोड कर निकल जाती है जिसे बोलचाल की भाशा में पिया 요र प्रीयाल या फिर चारोली या चिरुन जी भी कहते हैं दोसों चिरुंजी से हमारे स्वास्थे को काफी फायदा मिलता है हमारा स्वास्थे से ठीक रहता है अगर हम चिरूंजी का सेवन करते हैं ना सिर्फ स्वास्थे बलकी हमारी ब्यूटी भी इसे बढ़ती है दोससो flavor चिरूंजी एक तरह के सूखा मेवा ही होता है इसमें बहुत मातरा में खनीज पाया जाता है, विटामिन्स पाया जाते हैं, जो कि हमारे लिए बहुत ही फायदेमन है, और दोस्तों आपको चाहिए 12 बादाम, बादाम के फायदे तो आप जानते ही होंगे, दोस्तों बादाम में मोनो सैचुरेटिड फैट, प्रोटीन और फाइबर की भरपूर मातरा पाया जाती है, इतना ही नहीं बादाम खाने से लिवर, कैंसर का खत्रक कम हो जाता है, क्योंकि इसमें विटामिन E काफी मातरा में होता है, बादाम में अधिक उम्र में आखों और दिल को होने वले नुक्सान से बचाता है दोस्तों बदाम से भरपूर फाइदे हमें मिलते हैं क्योंकि ये विटामिन और पोटीन का खजाना है इसलिए आप बदाम को भी अपने डेली रूटीन में जुरू शामिर करें यहां पर दोस्तों हम बारा बादम इस ओशडी में डाल रहे हैं अब दोस्तों आपने लेना है दो चम्मच सूखा नारियल पाउडर नारियल पाउडर को तो आप जानते ही होंगे सूखा नारियल ये पहुत ही फाइदे करता है नारियल में डाइटरी फाइबर होता है जिससे दिल समंदी बीमारी नहीं होती और हमारे लिए फाइदे मन होता है इसे खाने से शरीर में फाइबर की मातरा पूरी हो जाती है जिससे कि हमें भूग नहीं लगती और हमारा मुटापा भी कंड्रोल में रहता है दिमाग भी इस करते हैं अगर किसी पुरुष को इन फर्टिलिटी की समस्या है तो उसके लिए भी ये फायदेमंद है और दोस्तों महिलाओं को खुन की कमी के कारण उन्हें एनीमिया हो जाता है तो वह भी औरतों की शकायदिस से दूर हो जाती है और दोस्तों इसमें आयरन काफी मात्रा मे मखाने भी हमारे लिए बहुत ही फाइदे मन होती हैं ज्यादातर डाइवटीज परसन को मखाने खाने से बहुत ही फाइदे मिलते हैं इसको फॉक्ट नट या कमल के बीज भी कहा जाता है दोस्तों मखाने से मिठाई, नमकीन और खीर भी बनाई जाती है मखाना पॉस्ट चिकता से भरपूर होता है क्योंकि इसमें मेगनीशियम होता है, पोटाशियम होता है, फाइबर होता है, आईरन, जिंक ये सब भरपूर मातरा में पाए जाता है इसलिए इसके खाने से हमें बहुत फाइदे मिलते हैं अगर एक मुठी हर रोज मखाने भी खा लिये, तो हमारा श्रीर इतना स्ट्रोंग हो जाता है क्योंकि इसके खाने से मदमे की समस्य ठीक हो जाती है फॉलेस्टोल लेवल ठीक रहता है मदमे के जो रोगी होते हैं, अगर मखानों का सेवन रोज करते हैं तो उनकी ये समस्य ठीक हो जाती है, धीरे-धीरे इंसुलिन बनने लगता है और शुगर की मातरा कम हो जाती है श्रीर में और धीरे-धीरे शुगर रोग बिल का खत्म हो जाता है दिल के लिए बहुत ही फाइदे मन होती है जिन लोगों को तनाव रहता है हमशा वो भी इससे ठीक होता है जोडो का दर्द भी इससे ठीक हो जाता है पाचन में भी सुधार होता है इसके सेवन से किड़नी को भी मजबूती मिलती है इसके सेवन से अगर हम और आल हेल्थ की बात करें तो इनसे बहुत ही फैयदा मिलता है और दोस्तों आपको चाहिए मिश्री अपना टेस्ट बढ़ाने के लिए इसको मीठा करने के लिए अप दोस्तों आपको बताते हैं की आपने इस सामगरी को कैसे बनाना है आपने लिए दो चम्मच अलसी, एक चम्मच चिरोंजी, बारा बादाम, दो चम्मच सूखा नारियल का पाउडर, एक मुठी मखाने लेने हैं और मिश्री थोड़ी सी लेनी हैं अपने टेस्ट के अनुसार, अगर आप इसको फीका ही खा सकते हैं तो वो बहतर है, अगर नही से ग्राइंट हो जाएगा और आपने इसका सेवन करना है रात को दूद के साथ, जो बड़े लोग हैं वो इसका दो चम्मच सेवन करें, रात को सोने से पहले दो चम्मच आपने लेने हैं और उपर से आपने दूद ले लेना हैं या फिर ऐसा भी हो सता है, आप दो दूर हो जाएंगी क्योंकि अलसी से भी हमें बहुत सारे फाइदे मिलते हैं चिरोंजी भी फाइदे मन्द हैं और बदाम के तो आप फाइदे जानते ही होंगे सुखा नारियल भी हमारे शिरील के लिए बहुत ही फाइदे करता हैं और मखाने जो अपने आप में बेमिसाल ओ और दोसों छोटे बच्चे इसका एक चमच सेवन करें। बड़े आदमी जो हैं वो दो चमच ले सकते हैं और छोटे बच्चे इसका एक चमच ही सेवन करें। बुष्ट हो जाएगी। इमिनिटी पावर बुष्ट होने से आप वैसे भी अनेक बिमार्यों से बचे रहेंगे। और दोसों आपकी बोड़ी स्ट्रोंग होगी। चेल जैसी बोड़ी बन जाएगी आपकी बिल्कुल स्ट्रोंग। और दोसों इसका सेवन करने से आप वीडियो पसंद आए प्लीज लाइक और शेयर जुरूर करना और साथ में हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का इकन है उसे भी दबा देना ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियो की नुदिकेशन मिलती रहे धन्यवाद दूस्तिंग